Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. आज की वीडियो में आपके साथ शेयर करूंगी किस तरह से आप छोले भटूरे घर पे ही बना के तैयार कर सकते हो। सबसे पहले आप भटूरा देखिए कितना ज़्यादा सॉफ्ट बना है, इसमें जाली देखिए आप कितनी अच्छी जाली आई है, बिल्कुल भी कच्चा नहीं है। इनको बनाना बहुत ही ज़्यादा इजी है। कुछ टिप्स और ट्रिक्स आप लोग के साथ शेयर करूंगी। जब भी आपका छोले भटूरे खाने का दिल करता है आप घर पे बना सकते हो, बहुत ही ज़्यादा आसान होता है। थोड़ी बहुत चीज़ें आपको नोटिस करने की ज़रूरत होती है, उनको ही आप फॉलो करिएगा। तो चलिए दोस्तों हम देख लेते हैं छोले भटूरे किस तरह से आप गर्मा गर्म घर पे बना सकते हो और आपके सारे ही भटूरे फूले फूले बनेंगे। बस आपको वीडियो पूरी लास्ट तक देखनी है और ध्यान से देखनी है। तो सबसे पहले हमें क्या करना है, हमें डो लगाना है। तो मैंने मैदा ली है, एक किलो मैदा ली है मैंने यहाँ पे। उसके बाद मैंने इसमें ऐड किया है नमक स्वाद के अनुसार, सोडा मैंने इसमें ऐड किया है, खाने वाला सोडा होता है वही ऐड किया है। दो पिंच मैंने सोडा ऐड किया है इसमें और चीनी मैंने ऐड की है। चीनी इसलिए ऐड की है क्योंकि बहुत अच्छा कलर आता है भटूरे में। उसके बाद मैंने इसमें दही ऐड किया है एक कटोरी। दही इसलिए ऐड किया जाता है फर्मेंटेशन के लिए, हमें दही को ऐड करना चाहिए और हमारा डो बहुत ज़्यादा सॉफ्ट लगता है दही ऐड करने से। उसके बाद मैंने इसमें ऑयल डाला था, टू टेबल स्पून मैंने इसमें ऑयल ऐड किया था। सभी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और हमें इसका एक सॉफ्ट डो बना के रेडी करना है। जब भी हम भटूरे बनाते हैं ना तो डो का सबसे मेन काम होता है, जितना अच्छा आप डो लगा लोगे उतने ही अच्छे आपके भटूरे बनेंगे, फूले फूले क्रिस्पी आपके भटूरे बनेंगे। अगर डो अच्छा नहीं लगा है तो आपके भटूरे कभी भी अच्छे नहीं बनेंगे। तो अभी आप देखिए डो जो है फटा फटा सा है, मैंने धीरे धीरे करके पानी डाला था क्योंकि मैदा बहुत जल्दी से गीली हो जाती है तो हमें बहुत ज़्यादा गीला नहीं रखना है। अच्छी तरह से आपको नीड करना है डो को 10 मिनट तक। उसके बाद कवर करके उसको रख देंगे। दूसरी तरफ हमारे छोले बनके तैयार हो चुके हैं। इनको मैंने मैश कर लिया था, थोड़ा ओवर कुक किया है क्योंकि हमें ऐसे ही पसंद है। उसके बाद मैंने छोले में ऐड किया है कसूरी मेथी, नमक स्वाद के अनुसार। आज मैं बिल्कुल सिंपल से छोले बनाऊंगी। आप चाहें तो इसमें खड़े मसाले भी यूज़ कर सकते हैं, पर भटूरे ऑलरेडी बहुत ज़्यादा ऑयली हो जाते हैं, इसलिए बिल्कुल सिंपल से मैंने छोले बनाए हैं। उसके बाद मैंने गरम मसाला ऐड किया था मार्केट वाला। उसके बाद पैन लेंगे, उसमें लिया है ऑयल, सरसों का तेल इस्तेमाल कर रही हूँ, जीरा डाला है थोड़ा सा, प्यूरी डाली है, इसमें प्याज है, टमाटर है छोले के अकॉर्डिंग। उसके बाद स्पाइसेस में मैंने ऐड किया है कुटी हुई लाल मिर्च घर की, कश्मीरी लाल मिर्च, हल्दी और धनिया पाउडर। सभी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स करने के बाद इसको हम कुक होने देंगे तब तक जब तक कि जो हमारा मसाला है ऑयल रिलीज़ नहीं कर देता है। तो मसाले ने ऑयल रिलीज़ कर दिया है। इसके बाद हम छोले सभी इसमें ऐड कर देंगे और इसको अच्छे से हम मिक्स करके जितनी भी आपको थिक ये चाहिए उस हिसाब से आप इनको रख सकते हो। और इसको अच्छे से मैं बॉईल होने दूंगी पाँच दस मिनट के लिए। दूसरी तरफ हमारा डो बन के रेडी हो चुका है, मैं आपको दिखा देती हूँ। मैंने इसको एक गीले कपड़े में इसको कवर करके रख दिया था।
जिससे कि ये ड्राई ना हो। अभी भी हमें इसको नीड करना है। आप देख पा रहे होगे अगर वीडियो में अच्छे से तो ये रबड़ की तरह खिंचने लगा होगा और बहुत ही अच्छे से ये डो बन के हमारा तैयार हुआ है। डो लगाना बहुत ज़्यादा, डो को अच्छे से लगाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। आप देख पा रहे हो फिंगर की मदद से जब मैं इसको प्रेस कर रही हूँ तो ऐसा लग रहा है कि किसी रबड़ को हम प्रेस कर रहे हैं। बिल्कुल ऐसा ही होना चाहिए। मैं आपको दिखा देती हूँ। देखिए इस तरह से, पहले आप लोगों ने देखा होगा कि ये किस तरह से डो था, हमारा खिंचा खिंचा सा अजीब सा डो था, लेकिन अब बिल्कुल अच्छे से बन के तैयार हो चुका है। ऐसा ही डो होना चाहिए, जितने अच्छे से आप नीट कर पाओ उतने अच्छे से आपको नीट करना है, इसको अच्छे से मल मल मलना है इसे। उसके बाद हमने थोड़ा सा पोर्शन लिया है, इसको बेल लेंगे। दूसरी टिप ये है कि जब आप भटूरे को ऐड, भटूरे को डालते हो कढ़ाई में, उस वक्त ऑयल गर्म होना चाहिए, हाई फ्लेम पे अच्छे से गर्म कर लें आप। थोड़ी सी उसमें लोई डाल, थोड़ा सा उसमें आटा डाल के देखेंगे, जब एकदम से वो ऊपर आ जाए तो समझ जाइएगा ऑयल बिल्कुल अच्छे से गर्म है। उसके बाद आप भटूरा डालेंगे और धीरे धीरे से उसको हल्के हाथ से पलटते हुए थोड़ा थोड़ा सा प्रेस करते हुए इस तरह से आप देखेंगे तो देखिए भटूरा बहुत अच्छे से फूल जाएगा आपका। और जितना भी आपको क्रिस्पी चाहिए, सॉफ्ट चाहिए, उस हिसाब से आप इसको गर्म कर सकते हो, बना सकते हो। तो देखा दोस्तों आप लोगों ने भटूरा कितनी जल्दी से बनके तैयार हो गया। सबसे पहले आपको डो पर ध्यान देना है, डो सॉफ्ट होना चाहिए, अच्छे से नीड कर लें उसको, डेढ़ दो घंटे के लिए रख देंगे उसको। उसके बाद जब हम ऑयल में भटूरा डालेंगे तब गैस की फ्लेम को हाई रखेंगे और और ऑयल बहुत अच्छे से गर्म होना चाहिए। बस ये दो चीज़ों का आपको ध्यान रखना है। आपके भटूरे कभी भी पिचके हुए नहीं बनेंगे, हमेशा फूले फूले बनेंगे और बहुत ही जालीदार बनेंगे। तो दोस्तों आप भी भटूरे की ये रेसिपी ट्राई करिएगा, आप लोग बताइएगा आप लोगों को कैसा लगा। तो दोस्तों ये थी सिंपल सी भटूरे की रेसिपी, आप लोग इसको ट्राई करिएगा। अब मैं मिलूंगी आपसे अपनी नेक्स्ट वीडियो में। आपको वीडियो अगर पसंद आए तो वीडियो कर दीजिएगा लाइक, साथ ही चैनल को दीजिएगा सब्सक्राइब। अब मैं मिलूंगी आपसे अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।